नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका the News Launcher के इस यूट्यूब मंच पर। दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी और भारतीय जनता पार्टी का शीर्षस्थ नेतृत्व, जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी हैं, गृह मंत्री अमित शाह भी हैं, नंबर एक, नंबर दो और नंबर ढाई यानी भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा भी हैं। पूरा का पूरा BJP का शीर्ष नेतृत्व इस समय जिन दो राज्यों को लेकर सबसे ज्यादा परेशान है, उसमें एक बिहार है और दूसरा महाराष्ट्र है। लेकिन आज हम चर्चा बिहार की नहीं, महाराष्ट्र की करने जा रहे हैं। महाराष्ट्र में जहां एक तरफ व्यापक चुनावी हिंदुत्व एकता कराने की कोशिश में BJP लगी है, वहीं दूसरी तरफ उस पूरे के पूरे हिंदुत्व के चुनावी प्लैंक के ऊपर, चुनावी प्लान के ऊपर कहीं ना कहीं मराठा समाज, मराठी अस्मिता और महाराष्ट्र के अलग-अलग समुदायों की अस्मिता इस रूप में सामने आकर खड़ी हो गई है कि अब चुनावी हिंदुत्व के लिए कहीं से कोई रास्ता नहीं दिख रहा। सबसे पहले तो manoj jarange patil, जिन्होंने मराठा आरक्षण को लेकर एक इतना बड़ा आंदोलन शुरू हुआ, शुरू किया और उस मराठा आरक्षण के आंदोलन ने मराठी मानुस को इस कदर झकझोर कर रख दिया कि कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के लिए अब वहां अस्तित्व का संकट नजर आ रहा है। एक तरफ भारतीय जनता पार्टी की सरकार उधार की, गुवाहाटी मॉडल वाली, एनसीपी भी उधार की, शिवसेना भी उधार की, और इन सब के बीच जो भारतीय जनता पार्टी के बड़े चेहरे हैं देवेंद्र फडणवीस, वो देवेंद्र फडणवीस रास्ता निकालने की बजाय कहीं ना कहीं BJP के उस चुनावी हिंदुत्व की राह में यूं कहा जाए कि जाने अनजाने एक ऐसे रोड़े को खड़ा कर चुके हैं जिससे भारतीय जनता पार्टी बाहर निकलती हुई भी दिख नहीं रही है, अंदर जाती हुई दिख नहीं रही है। एक कमेटी बनाई गई थी मराठा आरक्षण के मुद्दे पर, और वो कमेटी थी जस्टिस संदीप शेट्टी की अध्यक्षता में, और वो कमेटी जिसे जनवरी महीने तक अपनी रिपोर्ट देनी थी कि मराठों को किस तरह से आरक्षण दिया जाए ताकि आरक्षण कोर्ट में ना फंसे, ताकि आरक्षण संविधान सम्मत हो, उस कमेटी ने कई बार कार्यकाल बढ़ा और एक बार फिर अब उसे पूरे फरवरी यानी 29 फरवरी तक के लिए उसका कार्यकाल बढ़ा दिया गया है। हो सकता है एक आध बार और कार्यकाल बढ़ जाए और चुनाव आचार संहिता लग जाए, तब BJP के लोग जाकर कहेंगे कि अब कोड ऑफ कंडक्ट लग गया है तो लोकसभा चुनाव के बाद देंगे। बड़ा गजब का खेला है। और जो तर्क दिया गया है जस्टिस संदीप कमेटी की तरफ से, वो तर्क ये है कि तीन लैंग्वेज में निजाम के समय का, हैदराबाद के निजाम शाही के दौर के डॉक्यूमेंट्स हैं, उर्दू, फारसी और मोड़ी, MODI। घबराइएगा मत, MODI सिर्फ भारत में एक सरनेम ही नहीं है। सरनेम के विवाद में हम नहीं जाना चाहते। राहुल गांधी एक बार चले गए थे तो पता नहीं क्या से क्या हो गया था। हम मोड़ी लैंग्वेज की बात कर रहे हैं। संयोगवश अंग्रेजी में वो एक सरनेम की तरह से लिखी जाती है, MODI। तो इन तीन लैंग्वेज की वजह से उसमें जो डॉक्यूमेंट्स पड़े हुए हैं निजाम शाही के समय के, उस डॉक्यूमेंट्स को पढ़ पाने में दिक्कतें आ रही है, इसके लिए वक्त चाहिए।
और जब वक्त चाहिए तो वक्त सरकार ने दे दिया, लेकिन क्या आरक्षण की मांग कर रहे लोगों के पास इतना वक्त है? उन्हें रिजल्ट चाहिए, उन्हें आरक्षण चाहिए। और manoj jarange patil के नेतृत्व में लाखों का का-, काफिला, आज जिन लोगों ने भीड़ को देखा है उस भीड़ का अंदाजा मौजूदा दौर में लगा पाना और उस भीड़ में जिस तरह का आक्रोश दिख रहा था उस आक्रोश के सहारे महाराष्ट्र में भारतीय जनता पार्टी का चुनावी कमल खिल पाएगा और इसके लिए पर्याप्त कीचड़ उस कमल के लिए उपलब्ध हो जाएगा, इसकी गुंजाइश बेहद कम, यूं कहें कि ना के बराबर नजर आ रही थी। लेकिन एक तरफ से manoj जा-, jarange patil मुंबई की तरफ बढ़ रहे हैं, वो मुंबई पर सत्ता के करीब सत्ता की नकेल कसने जा रहे हैं, तो दूसरी तरफ से जो manoj jarange patil की मांग है उस मांग ने भारतीय जनता पार्टी को ऐसा फंसा दिया है कि जो भारतीय जनता पार्टी का कोर वोटर, जिस वोटर के एक बड़े हिस्से को माना जा रहा है, अब वो अपनी तरफ से बवाल कर रहा है। मामला दरअसल यह है कि manoj jarange patil ने कह दिया है कि हमें कोई अलग से आरक्षण नहीं चाहिए, हमें मराठा साम्राज्य के समय और उसके बाद के दौर में जो निजाम शाही का वक्त था, दरअसल निजाम शाही के दौर में जो कुनबी सर्टिफिकेट मराठाओं के एक खास तबके को इशू किया गया था, यूं कहें कि बहुत बड़े तबके को इशू किया गया था, उस कन-, कुनबी सर्टिफिकेट को ही ढूंढ करके उसे मान्यता दे दी जाए और तकरीबन सारे मराठे उस दायरे में आते हैं, सारे मराठों को ओबीसी मान लिया जाए। कुनबी सर्टिफिकेट के तरह तहत दरअसल निजाम शाही के दौर में हैदराबाद के निजाम ने मराठों को पिछड़े वर्ग में माना था, पिछड़ा माना था। और ये निजाम शाही का दौर कब का था? भूल जाइए मंडल कमीशन, भूल जाइए कालेलकर कमीशन, भूल जाइए रोहिणी कमीशन, इन सब कमीशन के पहले पिछड़े वर्ग का दर्जा निजाम शाही ने मराठों के एक वर्ग को, बड़े वर्ग को दिया था। लगभग सारे मराठे आप कह सकते हैं। लेकिन अब जब वो कुनबी सर्टिफिकेट की बात कर रहे हैं कि उसी के तहत ओबीसी मान लिया जाए, तो बीजेपी अपने वोटर को संतुष्ट करने में लगी है जो पहले से ओबीसी है, जिसमें धनगर समाज, माली समाज और बहुत सारे समाज है वहां, उनको कहा जा रहा है कि नहीं, आपके आरक्षण का हित प्रभावित नहीं होगा। उनके अंदर चिंताएं हैं कि यदि उनके दायरे में मराठे पहुंच गए तो क्या होगा। अब लिहाजा उनके एक नेता हैं धनगर समाज के और ओबीसी के बड़े नेता माने जाते हैं। मौजूदा समय में नरेंद्र मोदी के शब्दों को उधार लेकर कहें तो आंदोलन जीवियों की तादाद में एक नए आंदोलन जीवी प्रकाश सेंगड़े, पंच प्रकाश सेंगड़े कह रहे हैं कि यदि कुनबी सर्टिफिकेट के तहत मराठों को ओबीसी में शामिल किया गया तो 26 जनवरी को ही, या इस तरह की कोई भी मंशा सरकार की दिखी तो इसी 26 जनवरी को, यानी दो दिन बाद, वो अपने पालतू पशुओं के साथ, जानवरों के साथ मुंबई पर मुंबई में डेरा डाल देंगे, वहां वो आंदोलन करेंगे। अब एक तरफ मराठों की आरक्षण की मांग, दूसरी तरफ ओबीसी को यह चिंता कि मराठे उस आरक्षण के दायरे में ओबीसी सर्टिफिकेट लेकर ना घुस जाएं, और तीसरी तरफ लोकसभा चुनाव।
महाराष्ट्र की सरकार कब तक है, नहीं है, पूर्ण कार्यकाल तक भी चले तब भी अक्टूबर में चुनाव होंगे। तो लोकसभा चुनाव में नरेंद्र मोदी की चुनावी बिसात इसी पर टिकी हुई है कि व्यापक हिंदू एकता कैसे हो। और इस व्यापक हिंदू एकता के दायरे में एक तरफ मराठा manoj jarange patil के नेतृत्व में मुंबई की तरफ निकल चुका है, बड़ी भारी भीड़ निकल चुकी है। कहा जा रहा है कि करोड़ों की संख्या में उस दिन लोग होंगे manoj jarange patil की सभा में। वहीं दूसरी तरफ ओबीसी अपनी चिंता को लेकर के सरकार के पास पहुंचने की तैयारी में है। अब BJP करे तो क्या करे, मराठों की साइड ले, ओबीसी की साइड ले, या दोनों के बीच में खड़े होकर के दोनों को फुसलाने का काम करती रहे, तब तक करती रहे जब तक आचार संहिता लग जाए और फिर एक सॉलिड बहाना BJP के पास हो, सरकार के पास हो कि चुनाव आयोग की आचार संहिता लग गई है, इसमें हम कोई घोषणा नहीं कर सकते। दरअसल सारा खेल उसी दिशा में जाता हुआ दिख रहा है। आरक्षण देना और ना देना यह सरकार की इच्छा शक्ति पर निर्भर करता है। नरेंद्र मोदी सरकार को ईडब्ल्यूएस को आरक्षण देना था, 10% इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन को। ना कोई कमेटी बनी और न ही इसके लिए कोई डेडलाइन तय की गई। एक कैबिनेट बैठक में एक झटके में प्रस्ताव आ गया कि सामाजिक और शैक्षणिक पिछड़ापन के साथ साथ एक आर्थिक पिछड़ापन का पैरामीटर भी, एक इकोनॉमिक बैकवर्डनेस का पैरामीटर भी पिछड़ेपन के क्राइटेरिया में जोड़ा जाएगा और 10% ईडब्ल्यूएस को आरक्षण दिया जाएगा। अंतरिम बजट सेशन में आनंद फानन में संविधान संशोधन हुआ और राष्ट्रीय जनता दल को छोड़कर इस देश की किसी पार्टी ने विरोध नहीं किया, आरक्षण मिल गया। बिहार में नीतीश कुमार सरकार को ओबीसी, ईबीसी, दलित सबके लिए, ईडब्ल्यूएस सबके लिए ठीक ठाक संख्या में आरक्षण की व्यवस्था करनी थी, यानी आरक्षण बढ़ाना था, उन्होंने भी प्रस्ताव कर दिया, जाति जनगणना करा ली, आरक्षण दे दिया। अब BJP कह रही है कि ना वो जाति जनगणना कराएगी, जाति जनगणना छोड़िए, वो सामान्य जनगणना भी नहीं करा रही, तो ना तो BJP जाति जनगणना कराएगी, मराठों के आरक्षण के मुद्दे को भी लटकाएगी। ओबीसी के अंदर जो डर व्याप्त है कि उसी में कुनबी सर्टिफिकेट लेकर मराठे न घुस जाए उनके कोटे में, उस डर का भी समाधान नहीं करेगी और चुनावी हिंदुत्व की बिसात भी बिछाएगी। अब आज की तारीख में महाराष्ट्र में एक तरफ 50 खोके एकदम ओके के कथित नैरेटिव के साथ बनी हुई सरकार है, तो दूसरी तरफ अंतर्द्वंद में फंसी भारतीय जनता पार्टी है, तो तीसरी तरफ दो टूटे हुए पहियों वाले एक मुख्यमंत्री और एक उप मुख्यमंत्री के सहारे आधी अधूरी एक ऐसी पार्टी है जिसका एक पैर चुनाव आयोग में, दूसरा सुप्रीम कोर्ट में, तीसरा विधानसभा अध्यक्ष के कोर्ट में भी था, जो फिलहाल वहां से निकल गया है। तो इस तरह की सरकार, आरक्षण का दबाव, समाज के अलग-अलग हिस्सों के अंदर असुरक्षा की भावना और इन सब के बीच लोकसभा चुनाव, आप अंदाजा लगा सकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी का चुनावी हिंदुत्व महाराष्ट्र में किस प्रकार से पंक्चर हुआ जा रहा है। लेकिन सवाल यह भी है कि पंक्चर कौन कर रहा है। उद्धव ठाकरे की सरकार अच्छी भली चल रही थी, लेकिन ऑपरेशन लोटस का शिकार हो गई। सरकारें ऑपरेशन लोटस का शिकार हो सकती है, आंदोलन कभी किसी ऑपरेशन लोटस का शिकार नहीं हो सकता। सरकारें अपने कदम पीछे खींच सकती है, संघर्ष कभी अपना कदम पीछे नहीं खींच सकता। और यही बात manoj jarange patil ने कही है और यही बात प्रकाश सेंगड़े ओबीसी वर्ग के जो धनगर समूह के नेता हैं, उन्होंने एक तरह से सरकार को चेतावनी दी है। तो सत्ता और संघर्ष और आश्वासन और आचार संहिता, इन सब के बीच मराठा आरक्षण का मुद्दा एक ऐसे मोड़ पर खड़ा हो गया है जिसने महाराष्ट्र की 48 लोकसभा की सियासत को करीब करीब तय करने की मुद्रा में एक अलग तरह का नैरेटिव बना दिया है। एक ऐसा नैरेटिव जिस नैरेटिव में चुनाव आयोग पुणे लोकसभा का बाई इलेक्शन भूल जाता है। एक ऐसा नैरेटिव जिसमें देश की सबसे बड़ी म्यूनिसिपैलिटी यानी बीएमसी का चुनाव कराने से सरकार हिचक जाती है। और एक ऐसा नैरेटिव जिस नैरेटिव के तहत पहले तो विपक्ष के कैंडिडेट को उपचुनाव लड़ने से रोका जाता है और जब विपक्ष के कैंडिडेट को हाई कोर्ट नौकरी से उसके इस्तीफे के प्रस्ताव को तत्काल प्रभाव से स्वीकार कर चुनाव लड़ने के लिए रास्ता साफ करती है, तो ये कहते हुए BJP मैदान से भाग खड़ी होती है कि जो, जो जनप्रतिनिधि चुनाव में जिसका देहांत हो जाता है उसके खिलाफ हम नहीं उतरते, चुनाव नहीं लड़ते। तो आप सोच सकते हैं आखिर चुनाव से कब तक BJP भागेगी, आखिर आरक्षण के मुद्दे से कब तक BJP भागेगी, आखिर जाति जनगणना से कब तक BJP भागेगी, आखिर manoj jarange patil को कब तक मुलम्मा देने की कोशिश होगी, कब तक आधी रात को अधिकारियों की टोली के साथ manoj jarange patil को कहा जाएगा कि ये समस्याएं हैं, ये दिक्कतें हैं, और कब तक इस प्रकार की टोली के सहारे चु-, चुनाव के पहले आंदोलन को खत्म करने की कवायद की जाएगी। आंदोलन को खत्म करना इतना आसान नहीं है, खासकर आंदोलन जब सामाजिक असुरक्षा, आर्थिक, आर्थिक और शैक्षणिक असुरक्षा, यानी हर तरह की इनसिक्योरिटी के बीच से पैदा हुआ हो। इनसिक्योरिटी का एकमात्र रास्ता समाधान होता है और बिना समाधान के आंदोलन, जब सामाजिक विमर्श से निकला हुआ आंदोलन है, वो खत्म नहीं हो सकता। देखते हैं, मुंबई इंतजार कर रही है jarange patil का, मुंबई इंतजार कर रही है, जानवरों के साथ प्रदर्शन कर रहे हैं, अपने पशुओं के साथ, पालतू पशुओं के साथ प्रदर्शन करने पहुंच रहे एक बहुत बड़े ओबीसी जनसमूह का। कौन पहले पहुंचता है, कौन मुंबई को जाम करता है और कौन सियासत को जाम करता है। मुंबई जाम होगी तो सियासत जाम होगी और सियासत जाम होगी तो कहीं ना कहीं 2024 में तीसरी बार मोदी सरकार, ये नारा कहीं ना कहीं पिटता हुआ नजर आएगा। देखते हैं आगे आगे क्या होता है। फिलहाल के लिए इतना ही, नमस्कार।